मुझे आप लोग सच सच बताना कि आप लोग इस तरह के नेता किस ग्रह से लाकर एक तरह से अपना नेतृत्व करने के लिए चुन लेते हैं। आप सभी जान रहे हैं कि दूसरी लहर भयानक तरीके से आ चुकी है कोरोना वायरस की, और आप देख रहे हैं कि डेली के 2000-3000 के करीब लोगों की डेथ भी हो रही है, यानी कि कोरोना वायरस से 2 से 3000 लोगों की डेली मौत हो रही है। और आप जान रहे हैं कि 3 लाख के ऊपर केस आ रहे हैं कुछ दिनों से, और आपने ये भी देखा है कितनी भयानक स्थिति बनी हुई है देश में। फिर भी आप सोचिए कि आपके नेता किस तयान, किस तरह की बयानबाजी करते हैं। एक आपने सुना होगा कि देखिए, अभी भी आप लोग अपनी सुरक्षा रखिए, अपने परिवार को भी सुरक्षित रखिए, नेताओं का कुछ नहीं है। मुझे यकीन आज भी हो गया है, पहले से भी था कि नेता बनने के लिए कोई आपको योग्यता की ज़रूरत नहीं है। लगभग आप अगर बेवकूफ़ भी हैं और आप में बोलने की शैली है, बेवकूफ़ बनाने की शैली है, बेशरम की हद पार करने की शैली है, झूठ बोलने की एक तरह से शैली है, तो आप अच्छे नेता बन सकते हैं। इसमें कोई दो, दो राय नहीं है। आप जानते होंगे इन्हें, ये हैं आपके हरियाणा। हरियाणा देखा है आप लोगों ने? नहीं देखा है तो दिखा देता हूँ। देखिए, ये है हरियाणा। तो इसमें आप देखेंगे कि हरियाणा के मुख्यमंत्री साहब हैं मनोहर लाल खट्टर, जो मुख्यमंत्री है हरियाणा के। और आपने देखा है कि हरियाणा जो किसान आंदोलन है, ये भी आपका हरियाणा से ही चालू हुआ था। और आपने देखा है कई लोगों की डेथ भी हो चुकी है उस किसान आंदोलन में, और किस तरह से उन किसानों के साथ व्यवहार किया गया ये भी आप भी जानते होंगे, और मुझे लगता है दुनिया भी देख रही है। लेकिन इन्होंने अभी क्या कहा है कोरोना को लेकर, ये देख लीजिए आप लोग कि जो लोग मर गए हैं वे विवाद खड़ा करने पर लौटकर नहीं आएंगे और मौतों की संख्या को लेकर बहस में जाने का कोई तुक नहीं है, और इस संकट में हमें आंकड़ों से नहीं खेलना है। आप समझ रहे हैं, इसका मतलब आप लोग अपने हिसाब से लगा सकते हैं। मुझे लगता है कि बताने की कोई ज़रूरत भी नहीं है यहाँ, यानी कि बेशर्मी की हद है, लोग मर रहे हैं उसका कोई लेना देना नहीं है। आप समझ सकते हैं कि उस परिवार पर क्या बीतती होगी जिसमें एक व्यक्ति कमाने वाला था, उसकी डेथ हो जाती है। या आप किसी और परिवार को ले लीजिए जिसमें कोई व्यक्ति अच्छा खासा महत्व रखता है उस परिवार को चलाने के लिए, एक साथ जोड़ने के लिए, अगर उस व्यक्ति की डेथ होती है तो क्या गुजरती होगी उस परिवार पर, शायद हम आप बैठकर नहीं सोच सकते हैं। वो अच्छी कहावत है कि जिसका दुख वही जानता है, बाकी दुनिया के लिए तमाशा रहता है। तो आप समझ सकते हैं कि आप किस तरह के मुख्यमंत्रियों को सुन, चुन लेते हैं। अब इन्हें छोड़िए आप लोग, आप जानते होंगे आपके जो स्वास्थ्य मंत्री हैं, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री, केंद्र सरकार में मंत्री, समझ रहे हैं, इनका क्या कहना है, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए। लोगों की लापरवाही से कोरोना में उछाल आया, हर्षवर्धन जो आपके केंद्रीय मंत्री हैं, स्वास्थ्य मंत्री हैं, स्वास्थ्य व्यवस्था संभालने का काम करते हैं, यहाँ उन्होंने आगे क्या कहा है इस पर रहने दीजिए आप लोग। ये हम भी मानते हैं और आप भी मानते हैं कि लापरवाही सबसे हुई है, जनता से भी एक तरह से आप समझ सकते हैं लापरवाही हुई है, और उससे ज़्यादा लापरवाही आपके पॉलिटिशियन यानी कि नेताओं ने की है। आप समझ सकते हैं कि एक परिवार में अगर कोई मेंबर है, कोई मुखिया है, अगर वही बुरी उसमें हरकत हो, वही लापरवाही करे, तो आप समझ सकते हैं कि परिवार का माहौल क्या हो सकता है। आपने जो प्रोटोकॉल बनाए हुए थे उसकी धज्जियां भी आप लोगों ने ही उड़ाई हुई हैं, तो जनता कहाँ तक मानेगी। आपने अपने चुनाव में देखा है, मैं इन नेता की बात नहीं कर रहा हूँ, हर नेता की यही क्वालिटी है इस समय कि खुद नियम के पालन ना करना, दूसरे को सलाह देना, यानी कि केवल लोग ही जिम्मेदार हैं, नेता अपना पलड़ा झाड़ चुके हैं। और इससे पहले आप आज़ादी के समय जाइए, कोई एक ऐसा नेता नहीं मिलेगा जो अपनी गलती को स्वीकार ना करता हो। और इस समय आप देखते हैं कि कोई भी अगर गलत होता है तो उसका श्रेय आज़ादी के पहले के नेताओं को देने लगते हैं, और इस समय क्या अगर अच्छा काम हो रहा है तो उसका श्रेय खुद लूटने लगते हैं। और आप समझ सकते हैं कि लोगों की मौत पर भी इन्हें कोई दया नहीं है, इनके अंदर कोई इंसानियत नहीं है लगभग। अभी भी बोल रहा हूं मैं कि आप अपना ख्याल रखिए और परिवार का ख्याल रखिए। मैं कहता हूं घर से मत निकलिए। और मैं आज तो इतना भी कह सकता हूं कि अगर आपके क्षेत्र में इस परिस्थिति में कभी ऐसा मैंने नहीं बोला है कि अगर किसी नेता की रैली होती है या कोई ने कोई वोट डालने का समय होता है तो वोट डालने भी मत जाइए घर से। इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कोई आपकी मदद के लिए नहीं आने वाला है। क्या स्थिति बनी हुई है स्वास्थ्य व्यवस्था की आप समझ सकते हैं। ना तो हम लोग हम लोगों ने पहली लहर से कुछ सीख ली थी और ना ही अभी हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। और न्यूज़पेपर इन्हें ज़रूर पढ़ते रहा करिएगा आप लोग।